दोस्तों, हमारी जिन्दगी में कई बार हम खुद को एक मुश्किल घड़ी में पाते हैं, कई बार हमें बड़े फैसले लेने पड़ते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि वो सही है या गलत, सही फैसला लेने की क्षमता हमारे जीवन में सफलता हासिल करने के लिए आव साल पहले की बात है एक छोटे से राज्य में एक बौध भिक्षु निवास कर रहे थे जिन्हें सभी जगहों पर उनके ज्ञान के बड़े चर्चे थे वह बौध भिक्षु बहुत ज्ञानी थे उनके पास लोग बहुत दूर दूर से आते थे ताकि वे उनसे अपनी समस्या को बड़े ही ध्यान से सुनते समझते उसमें लीन हो जाते और उसके बाद कुछ देर के लिए वह आँखें बंद करते और समस्या के बारे में अच्छे से सोच विचार करते और उसके बाद उसका समाधान देते ऐसे में कोई भी व्यक्ति उनके बारे में केवल एक ही बात स शाय दिन साधू के पास कोई ऐसी चमतकारिक शक्तियां हैं जिससे ये समाधान पूछते हैं और उसके बाद हमें वह समाधान बताते हैं। एक बार एक युवक ने उन महराज से यह पूछ भी लिया। उस शिस्य ने पूछा क्या आपके पास ऐसी कोई चमतकारी शक्तियां हैं जिसके कारण आप हमारी समस्याओं का समाधान करते हैं या आपके पास ऐसी कोई दिव्य दृष्टी है जिससे आप हमारी समस्याओं का समाधान खोच पाते हैं। उस युवक की यह बात सुनकर वह साधु जोर-जोर से हसने लगे। लेकिन उन्होंने उस युवक की बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसके कुछ ही दिनों बाद उस राज्य में एक बड़ी अजीब सी घटना घटी। उस राज्य में एक बुढ़िया औरत रहा करती थी, जो अपने पूरे घर में अकेले ही रहती थी। उसका कोई न था। उस राज्य से होकर चार मित्र अपने घर की ओर जा रहे थे। वे लोग दूसरे नगर में काम करके पैसा इकठा करके अपने गाव की ओर जा रहे थे। ये बात बहुत पुराने जमाने की है जब यातायात के साधन ना हुआ करते थे। इसलिए वे लोग पैदल ही आत्रा क इसी कारण वे चारों मित्र अपने अपने धन को इकठा करके अपने गाव की और प्रस्थान कर रहे थे। और जब हम अपने गाव पहुँच जाएंगे तो हम वहाँ पर अपना अपना हिस्सा इसमें से ले लेंगे। उन चारों मित्रों को रात रुकने के लिए कोई न कोई जगह की आवश्यक्ता भी थी। ऐसे में उन चारों ने मिलकर यह योजना बनाई कि वे लोग आज रात इसी घर में ठहरेंगे। इसलिए वे चारों लोग उस घर की ओर आगे बढ़ते हैं। उस घर का दर्वाजा खट-खटाते हैं। तब ही सामने से एक बूढ़ी औरत दर्वाजा खोलती है और उन चारों मित्रों में से एक मित्र हाथ जोड़ कर उस बूढ़ी औरत से कहता है। माता जी हम अपने गाव की ओर जा रहे थे लेकिन यहां रास्ते में ही रात हो गई और अब हम इतनी रात में सफर नहीं कर सकते हैं इसलिए हमारी आपसे विनती है कि हम आपके यहां पर एक रात रुखना चाहते हैं कल सुबह होते ही हम यहां से चले जाएंगे उस बूढ़ी औरत ने काफी देर सोच विचार किया और उसके बाद वह बूढ़ी औरत कहती है ठीक है तुम सभी आज रात के लिए यहां पर रुख सकते हो मुझे कोई दिक्कत नहीं मैं खाना बनाने जा रही हूँ कहो तो तुम लोगों के लिए भी बना दूँ उन चारों ने सहमती जताते हुए कहा हाँ बिल्कुल उसके बाद उन चारों मित्रों ने वर्धन की पोटली उस बूढ़ी औरत को थमा दी और कहा माताजी इस पोटली में हमारे साल भर की कमाई है हम चारों ने अब तक का अपना सारा कमाया हुआ धन इसी पोटली में रखा है और अब हम इसे आपको सौपते हैं क्योंकि यह हम चारों से ज्यादा आपके पास सुरक्षित होगा हम बस इतना चाहते हैं कि यदि हम चारों में से कोई एक व्यक्ती से लेने आए तो आप इस पोटली को उसे मत देना जब तक कि हम चारों एक साथ इस पोटली को लेने ना आए तभी वह बूढ़ी औरत कहती है ठीक है बेटा यदि तुम चारों एक साथ आओगे तभी मैं इस पोटली को आपको सौपेंगी और वैसे भी आप लोग तो सुबह यहां से चले जाने वाले हैं मैं आपको सुबह ही यह पोटली थमा दूँगी वह धन की पोटली उस बूढ़ी औरत को थमा कर चारों मित्र निश्चिंत हो जाते हैं कि अब उनका धन सुरक्षित है और वे लोग खाना खा कर सो जाते हैं अगली सुबह जब वह चारों उठते हैं तो सभी लोग अपनी आगे की यातरा के लिए तैयारियां शुरू कर देते हैं उन चारों नौजवानों में से एक नौजवान थोड़ा सा बदमाश था वह अपने उन तीनों मित्रों से कहता है भाईयो इस बूढ़ी औरत ने हमा यहां से जाने से पहले इस बूढ़ी औरत की मदद नहीं कर सकते उस बदमाश नौजवान ने मन ही मन यह योजना बना ली थी कि वह किसी तरह से भी उस बूढ़ी से पोटली हासिल करके ही रहेगा बाकी के तीनों मित्र उसकी बातों में आ जाते हैं और वे सभी मिलकर उस की मदद करने अर्थात खेतों में काम करने के लिए चल पड़ते हैं वे सभी मिलकर खेतों का काम कर ही रहे थे कि तभी वह बदमाश नौजवान अपने बाकी तीनों मित्रों से कहता है मित्र मुझे जोरों की प्यास लग गई है मैं जरा उस बूरी औरत से पानी मांग कर ल कहता है माता जी अब हम यहां से जा रहे हैं कृपया करके हमारे धन की पोटली हमें वापस दे दे इस पर वह बूढ़ी औरत कहती है नहीं नहीं जब तक तुम चारों एक साथ नहों तब तक मैं वह पोटली किसी को नहीं दे सकती तुम ही ने तो कहा था कि जब तक हम चारो एक साथ नहो तब तक यह पोटली किसी को नहीं देनी है। तभी वह बदमाश उन तीनों की तरफ इशारा करते हुए कहता है। लाओं। उन तीनों ने सोचा कि हमारा मित्र हमारे लिए पानी लाना चाहता है। इसलिए वह हमसे आग्या मांग रहा है। तभी उन तीनों मित्रों ने इशारे में उस युवक से कहा हाँ हाँ ठीक है ले आओ। ये देख उस बुढ़िया को यह लगने लगा कि अब ये चारों यहां से जा रहे हैं और ये अपनी पोटली मांग रहे हैं। इसलिए उस बुढ़िया ने वह कोट लाकर उस बदमाश के हाथों में रख दी और वह बदमाश उस पोटली को ले कर वहां से चला गया और बाकी के तीनों मित्र अपने खेत के काम में व्यस्थ हो जाते हैं। कुछ देर के बाद जब वह तीनों खेत का काम करके वापस लोटते हैं और बुढ़िया से कहते हैं। तभी बुढ़ी औरत उन तीनों से कहती हैं। जिसने हमारा सारा धन हमसे लोट लिया। हम बरदाश्ट नहीं करेंगे। हम राजा के पास जाएंगे और राजा से आपकी शिकायत करेंगे। न्याय की मांग करेंगे। अब तो इस बात का राजा ही फैसला करेंगे। तीनों नौजवान क्रोधित होकर राजदर्बार में पहुँच जाते हैं और अपनी सारी समस्या उन राजा को बता देते हैं। जब राजा उन तीनों नौजवानों की बात ध्यान पूर्वक सुनता है तो वह तुरंथ ही उस बुढ़िया को राजदर्बार में पेश होने का आदेश देता है। देना चाहिए था। इसमें तुम्हारी गलती है और अब तुम्हें इसका हरजाना भरना होगा। तुम्हें इनका धन लोटाना होगा। राज़ा का यह आदेश सुनकर बूढ़ी और फूट फूट कर रोने लगती है। और राज़ा से मदद की गुहार लगाती है और कहती है। हे राज़न मैं तो एक बूढ़ी ओरत हूँ और मेरे पास इतना धन नहीं है और नहीं मेरे घर में कोई ऐसा है जो धन कमाता हो। मेरे पास इतना धन नहीं कि मैं इनका धन लोटा सकूँ। मैं तो अकेली हूँ, बे सहारा हूँ, कृपा करके मुझ पर रहम करें। लेकिन राजा उस बूढ़ी औरत की एक नहीं सुनता, वह बूढ़ी औरत रोते हुए अपने घर की ओर जा रही थी, यह सोच रही थी कि आखिर मैं इतना धन कहां से लाऊं कि कैसे मैं उन लोगों का यह धन उन्हें लोटाएंगे, मेरे पास इतना धन नहीं है, मैं क्या करू कैसे करूं, कहां से लाऊं इतना धन, यदि मैंने उनका धन नहीं लोटाया, तो मुझे राजा मार डालेगा, वैसे भी मेरी ही गलती है, जब उन चारों ने मिलकर मुझसे कहा था, कि जब तक हम चारों एक साथ ना आये, तब तक वह पोटली किसी को नहीं थमा दी है, फिर नगर में किसी भी समस्या का समाधान बड़ी ही सरलता और सहचता से करते थे, उन्होंने उस बूढ़ी औरत से कहा, क्या बात है बेटी, क्यों रो रही हो, इस पर वह बूढ़ी औरत उस संत को सब कुछ सच सच बता देती है, और कहती है, हे महराज, इसमें गलती तो मेरी ही है, उन चारों ने तो पहले ही कहा था, कि जब तक वे चारों एक साथ ना आएं, तब तक वह पोटली मुझे किसी को नहीं देनी, लेकिन मेरी हिम्मत मारी गई थी, जो मैंने वह पोटली केवल एक व्यक्ति को थमा दी, और वह उनका सारा धन लेकर वहां से भाग गया, ले लेकिन मैं यह समझ नहीं पा रही कि इतना सारा धन मैं कहां से लाओंगी, तब ही बसंत उस बूढ़ी औरत से कहते हैं, शांत हो जाओ, मैं कोई न कोई रास्ता जरूर निकाल लूँगा, इतना कहकर वह संत वहीं पर बैठ जाते हैं, ध्यान करने लगते हैं, कुछ देर के लिए आँखें बंद कर सोचते हैं, विचार करते हैं, मौन रहकर वह समस्या का समाधान निकालते हैं, और उसके बाद वह उस बूढ़ी औरत से कहते हैं, बेटी राजा ने फैसला किया है, वह बिल्कुल गलत है, आपने जो किया, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, राज राज राजा का फैसला कैसे गलत हो गया, उन संत और उस बूढ़ी और उस बूढ़ी और चारों का धन केवल एक ही को थमा दिया, ऐसे में इस बूढ़ी और उनका धन तो लोटाना ही चाहिए, राजा ने गलत फैसला कहां किया है, तभी बसंत उस बूढ़ी औरत से कहते है जाओ और राजदर्बार में कह दो कि हे राजन आपका फैसला गलत है और सही क्या है गलत क्या है इसका फैसला मैं करूँगा पहले तो बूढ़ी औरत इतनी हिम्मत ही नहीं जुटा पा रही थी कि वह राजदर्बार में जाकर भरे राजदर्बार राजा को ये कह सके कि राजन आपका फैसला गलत है लेकिन जैसे तैसे उसने हिम्मत जुटाई और वह वापस राजदर्बार लोटी उसने डरते हुए भरे राजदरबार राजा से बड़ी थर्राती आवाज में कहा हे राजन आपने जो फैसला किया है वह फैसला गलत है इतना कहकर उसने राजा को सारी बात सच सच बता दी उस बूढ़ी औरत की बात सुनकर राजा बहुत क्रोधित हुआ राजा ने उस बूढ़ी औरत से कहा कौन है वह संत जिसने मेरे फैसले को गलत बताया है क्या उन्हें नहीं लगता कि मैने सही निर्णे लिया है मैं हर रोज कई निर्णे लेता हूँ कई फैसले करता हूँ लेकिन आज तक कभी किसी ने मुझसे यह नहीं कहा कि मेरा फैसला गलत है। यदि उन संत ने मुझे सही फैसला न सुनाया, उन्हें फांसी की सजा दे दूँगा। ये बात पूरे नगर में फैल गई। सभी लोग यह जानने के लिए हैरान थे कि आखिरवह साधू ऐसा कौन सा फैसला सुनाने वाले हैं, जो राजा से भी उचित होगा, जिसमें सब के लिए न्याय होगा। राजा ने अपने सैनिकों को तुरंथ ही आदेश दिया कि जाओ और संत को राजदर्बार में लाओ। राजा की आग्या के अनुसार वे सैनिक तुरंथ ही उन संत को लेने क लिए निकल पड़े, वे लोग कुछ ही देर बाद उन संत को लेकर राजदर्बार पहुंचे। राजदर्बार में सभी लोग उपस्थित थे और सभी लोग उन संत के फैसले का इंतिजार कर रहे थे। उन संत को देखकर राजा कहता है, महराज आपको ऐसा क्यों लगता ह यहां से भाग गया, तो क्या इसमें इसकी गलती नहीं है, क्या इसे इनका धन नहीं लोटाना चाहिए, इस पर वह साधू बड़ी विनम्रता से राजा से कहते हैं, हे राजन, यह आपका फैसला था, लेकिन मैं आप से कुछ कहना चाहता हूँ, इस पर राजा कहता है, ठीक है कहिए, आप क्या कहना चाहते हैं, इस पर वह साधू बड़ी विनम्रता से राजा से कहता है, हे राजन, जैसा कि वादा किया गया था कि पोठली एक साथ उन चारों को ही दी जाएगी, तो अभी तो यह केवल तीन है, चौथा कहा है, तो इनसे कहिए कि यह लोग यहां से व लोटाया जाएगा, और यदि यह बूढ़ी औरत इन तीनों को धन लोटा देती है, तो यह बूढ़ी औरत अपना वादा तोड़ देगी, और यह सही नहीं है, इसलिए यदि आप चाहते हैं कि इनका धन लोटाया जाए, तो पहले इनसे कहिए कि यह लोग जाएं, और आज जोड़ कर उनसे कहता है, हे महाराज, आपका यह फैसला इतना सही कैसे हो सकता है, आखिरी बात मेरे दिमाग में आई क्यों नहीं, मैंने इस बात को इस तरह से सोचा क्यों नहीं, तभी वह साधू उस राजा से कहते हैं, हे राजन, आपके पास और भी काम होते हैं, आ आपको जल्दी बाजी में फैसले लेने पड़ते हैं, आपने इस मामले को सुना समझा, लेकिन इसे देखने में आप गलती कर गए, इसे आपने केवल उपरी तौर पर देखा, आपने इसकी गहराई तक जाने का प्रयास तक नहीं किया, यदि आपने इस मामले की गहराई क तो अपने फैसले केवल जल्दी बाजी में लेना चाहते हैं, भले ही वह मामला कितना भी गंभीर क्यों न हो, हमें तो बस अपना हक चाहिए, हमारा नाम होना चाहिए, भले ही फैसला हमारे लिए आगे चलकर हमारे लिए नुकसान दाई क्यों न हो, लेकिन हम तो उस मामले की गहराई तक जाने के लिए सोचते तक नहीं। तभी वह राजा उन संत से कहता है हे महाराज, क्या आपके पास कोई दिव्य शक्तियां है? क्या आपके पास ऐसी कोई चमतकारिक शक्ती है जिसे आप सवाल करते हैं और बदले में वह आपको जवाब देती है जिस कारण आप सटीक और सही समाधान बता पाते हैं? राजा की यह बात सुनकर वसंत मुस्कुराने लगे और राजा से कहते हैं हे राजन, यह सवाल मुझसे कई लोगों ने पूछा है और मैंने कभी किसी का कोई जवाब नहीं दिया लेकिन आप इस राज्य के राजा हैं इसलिए मैं आपके इस प्रश्न का उत्तर देता हूँ आप में से कई लोगों को यहां ऐसा लगता है कि मेरे पास कोई ऐसी शक्तियां है जिससे मैं बात कर सकता हूँ जिससे मैं कोई भी समस्या का समाधान पा सकता हूँ मेरे सामने आते हैं, मैं उन पर भी विचार करता हूँ, उनके बारे में भी गहराई तक जाता हूँ, और जब मुझे लगता है कि इस समस्या का समाधान यही होना चाहिए, तब ही मैं समाधान उस व्यक्ति को देता हूँ, ताकि वह अपनी समस्या का समाधान कर सके, अब आप ही सोचिए, आप जल्दी बाजी में यह फैसला लेकर इस बुर्या का जीवन पूरी तरह से बरबाद कर देते, हमारा पूरा जीवन केवल एक फैसले पर निर्भर करता है, यदि वह फैसला सही हुआ, तो हमारा जीवन अच्छा बन जाएगा, और यदि वह फैसला गलत नि क्योंकि हमारे फैसले ही हमारा भविश्य तय करते हैं, हमारी जिंदगी का अगला पड़ाव तय करते हैं, फिर चाहे वह फैसले छोटे हों या बड़े, वे ही हमारी जिंदगी को निर्धारित करते हैं, इसलिए सबसे पहले हमें सही फैसले लेने के लिए मौन रहना सीखन उन पर विचार करना आवश्यक है। यदि हम कम बोलना शुरू करें। आपके विचारों में शुधता आ जाती है जिससे आपको यह साफ और स्पष्ट देखने को मिल जाता है कि कौन सा फैसला सही होगा और कौन सा फैसला गलत होगा। आपको उस परिस्थिती में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन हम में से अधिकांश लोग अपने आपको सही साबित करने के लिए अपने आपको उचा साबित करने के लिए अत्यधिक बोलते हैं। और इतना बोलते हैं कि हर कोई उनकी बातों को गंभीरता से नहीं लेता। उन्हें ऐसा लगता है कि मानोज ज्यादा बोलना ही हमारे लिए हमारा शस्त्र है। लेकिन वह यह भूल जाते हैं कि वह अत्यधिक बोलकर मूर्ख बन रही हैं। लोग हमारा मजाक बनाते हैं, हमें मूर्ख समझते हैं, हमसे दूर रहने लगते हैं, क्योंकि उन्हें हमारी बक-बक अच्छी नहीं लगती। लेकिन जब आप भीतर से शांत होने का प्रयास करते हैं और धीरे धीरे भीतर से शांत होने लगते हैं, तो आप खुद बखुद उपरी तौर पर कम बोलना शुरू कर देते हैं, इससे आपके मन में, आपके मस्तिश्क में एक साफ और स्पष्ट विचार उत्पन्न होते हैं और आप अपने आपको साफ स्पष्ट तौर पर समझ पाते हैं, देख पाते हैं आपको कब, क्या, क्यों और कितना बोलना चाहिए, और आपको कब, कैसे, क्यों, किस तरह से कौन सा फैसला लेना सही है या नहीं, यह भी आप अच्छी तरह से समझ और जान पाते हैं, जब हम बेकार की बखबख करते हैं उस पर हमारे शरीर की बेवजह ही कितनी सारी उर्जा यूं ही व्यर्थ हो जाती है नश्ट हो जाती है जिसे हम चाहें तो किसी जरूरी काम में लगा सकते हैं फैसले लेने में लगा सकते हैं जिससे हम तनाव मुक्त रह सकते हैं और हमें विचार कर फैसले लेना शुरू करते हैं तो आपका मस्तिश्क भी अच्छी तरह से काम करने लगता है और आपका मस्तिश्क पहले से भी ज्यादा शक्तिशाली हो जाता है और इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण भी आपको मैं बताना चाहूंगा जब आप स्कूल में पढ़ते थे या फिर आज भी आप पढ़ रहे हों तो आपने देखा होगा कि जो बच्चे होनहार होते होशियार होते हैं वे लोग बहुत कम बातें करते हैं और अपना समय सही चीजों में लगाते हैं वह अधिकान्शत अपना समय मौन होकर ही बिताते ह इसी वजह से वह पढ़ाई करने में बहुत तेज होते हैं वह जो कुछ भी पढ़ना चाहते हैं वह उसे याद कर ले जाते हैं लेकिन वही पर दूसरी तरफ जो लोग बहुत अधिक बोलते हैं यदि आप उन्हें पूरे 24 गंटे भी दे दें तो भी वह उस तरह से उन चीजों को याद नहीं रख सकते जिस तरह से वह मौन रखने वाले बच्चे उन बातों को याद कर लेते हैं और महान चनक्य ने भी यही कहा है कि जो व्यक्ति यह समझ जाता है कि उसे कब, कहां और कितना बोलना चाहिए उस व्यक्ति को सफल होने से कोई नहीं रोग सकता और आप इतिहास उठा कर देख सकते हैं आज तक जो भी लोग महान हैं, जो लोग भी सक्सेस्फुल बने हैं, उन लोगों की आदत बहुत कम बोलने की है उनका पूरा ध्यान केवल अपने लक्ष पर होता है, और अपना पूरा समय वह अपने लक्ष को पाने में ही लगा देते हैं इसलिए आपको भी यह आदत अपने जीवन में उतारनी चाहिए और कम बोलने का अर्थ यह नहीं कि आप उपर से कम बोलें बलकि आप भीतर से कम बोलिएं, भीतर से शान्त रहीं यदि आप रोज इसका अभ्यास करते हैं केवल कुछ दिनों में ही इससे होने वाले लाब आपको आपके सामने नजर आने लगेंगे लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ जो लोग बहुत अधिक बोलते हैं यदि आप उन्हें पूरे 24 घंटे भी दे दें आज तक जो भी लोग महान हैं जो लोग भी सक्सेस्फुल बने हैं उन लोगों की आदत बहुत कम बोलने की है उनका पूरा ध्यान केवल अपने लक्ष पर होता है और अपना पूरा समय वह अपने लक्ष को पाने में ही लगा देते हैं इसलिए आपको भी यह आदत अपने जीवन में उतारनी चाहिए और कम बोलने का अर्थ यह नहीं कि आप उपर से कम बोले बलकि आप भीतर से कम बोलिए, भीतर से शान्त रहिए यदि आप रोज इसका अभ्यास करते हैं केवल कुछ दिनों में ही इससे होने वाले लाब आपको आपके सामने नजर आने लगेंगे दोस्तों, आपने आज के इस वीडियो से क्या सीखा? वो मुझे आप कॉमेंट में बता सकते हैं इसी के साथ में उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी झाल झाल झाल